आप सभी ने बादलों को देखा होगा. आम दिनों में ये बादल सफेद रूई जैसे दिखते हैं. लेकिन बारिश से पहले यही बादल काले रंग के दिखाई देते हैं. आखिर ऐसा क्यूं होता है? तो चलिए, आज हम आपको इसके पीछे का वज़व बताते हैं. दरसल बारिश से पहले बादलों के काले रंग के दिखाई देने के पीछे सूरच की रोशनी ही है. गर्मी के चलते तेजी से समुद्र नदियों का पानी वहाप बनकर उपर उठता है और बादलों में पानी भर जाता है. अब चून की बादल में पानी की मात्रा ज्यादा हो ही है तो बादल का घनत्व बढ़ जाता है और इसके चलते सूरच की रोशनी बादलों के आरपार नहीं जा पाती. इसके चलते ही बादल काले दिखाई देते हैं. हालां कि अगर हवाई जहाज में बैटकर जब बादलों को देखते हैं तो आपको बादल हमेशा सफेध ही क्योंकि उपर से बादलों पर सूरच की रोशनी तो पढ़ रही है लेकिन वह पानी के चलते आरपार नहीं हो पाती और बादल नीचे से काले दिखाई देते हैं. तो आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करें और ज्यादा जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर धन्यवाद